नंबर एक, सबसे लंबा एवं लिखित संविधान। हमारा संविधान विश्व का सबसे लंबा एवं लिखित संविधान है। मूल रूप से संविधान में एक प्रस्तावना, कुल तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, जो कि 22 भागों में विभक्त हैं और आठ अनुसूचियाँ हैं। विभिन्न परिवर्तनों के बाद वर्तमान सन 2016 में 12 अनुसूचियाँ हैं। ये था हमारे पहली विशेषता संविधान की, सबसे लंबा एवं लिखित संविधान। अब बात करेंगे नंबर दो, प्रस्तावना। हमारे संविधान में प्रस्तावना को भी सम्मिलित किया गया है। हमारे संविधान में प्रस्तावना को भी सम्मिलित किया गया है। यह प्रस्तावना संविधान का भाग है। संविधान प्रस्तावना संविधान का परिचय एवं भूमिका है। प्रस्तावना संविधान का परिचय एवं भूमिका है। इसमें संविधान का सार है। ये थी हमारी दूसरी विशेषता प्रस्तावना। अब बात करेंगे नंबर तीन, विभिन्न स्रोतों से प्रेरणा। दुनिया के दूसरे देशों से संविधानों से भी, दुनिया के दूसरे देशों के संविधानों से भी अनेक बातों को लेकर और उनमें हमारी आवश्यकताओं के हिसाब से परिवर्तन करने, परिवर्तन करके उन्हें हमारे संविधान में शामिल किया गया है। जैसे मौलिक अधिकार एवं स्वतंत्र न्यायपालिका की अवधारणा संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से, यानी कि मौलिक अधिकार एवं स्वतंत्र न्यायपालिका की अवधारणा संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से, यानी कि आयरलैंड में राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड से ली गई है। संविधान संसदीय शासन व्यवस्था ब्रिटेन से प्रेरित है। ब्रिटेन में संसदीय शासन व्यवस्था प्रेरित है। नंबर चौथा, पंथ निरपेक्षता। इसका अर्थ है कि राज्य सभी पंथों की समान रूप से रक्षा करेगा। पंथ निरपेक्षता का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है राज्य सभी पंथों की समान रूप से रक्षा करेगा और स्वयं किसी भी पंथ को राज्य के धर्म के रूप में नहीं मानेगा। भारत में रहने वाले लोगों को अपने अपने विश्वास के अनुसार, भारत में रहने वाले लोगों को अपने अपने विश्वास के अनुसार पंथ, मत, धर्म का पालन करने की आज़ादी है।
ये था पंथ निरपेक्षता। अब बात करेंगे नंबर पाँच, समाजवाद। संविधान सभा, संविधान सभी भारतीय नागरिकों के लिए सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक क्षेत्रों में समानता की बात करता है। समाजवाद में क्या आएगा? संविधान सभी भारतीय नागरिकों के लिए सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक क्षेत्रों में समानता की बात करता है। इन क्षेत्रों में किसी भी नागरिक के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये कहता है कि इन क्षेत्रों में किसी भी नागरिक के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। ये था हमारा समाजवाद। अब हम बात करेंगे नंबर छः। नंबर छः, लोकतांत्रिक गणतंत्र। संविधान के अनुसार भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है। संविधान के अनुसार भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है। सरकार का चुनाव जनता करती है। हमारे शासन का सर्वोच्च पदाधिकारी राष्ट्रपति होता है। यह एक वंशानुगत ना होकर निर्वाचित होता है। अतः हमारा देश गणतंत्र कहलाता है। ये था लोकतांत्रिक गणतंत्र। अब करेंगे नंबर सात, मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तव्य। हमारे संविधान द्वारा नागरिकों के व्यक्तित्व के विकास और शोषण से मुक्ति के लिए छह मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। मौलिक अधिकार कितने हैं? छह मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। इन अधिकारों के साथ ही नागरिकों के ग्यारह मौलिक कर्तव्य भी निश्चित किए गए हैं। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए हैं, जिनका नागरिकों से पालन करने की अपेक्षा की गई है। ये थे हमारे मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तव्य की नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं तथा कितने मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। अब हम बात करेंगे नीति निर्देश तत्व। जनता के हित को ध्यान में रखकर कानून तथा नीति बनाने, जनता के हित को ध्यान में रखकर कानून तथा नीति बनाने और आर्थिक सामाजिक विकास के लिए संविधान में सरकारों को निर्देश दिए गए हैं, जिन्हें संविधान में नीति निर्देशक तत्व कहा गया है। ये था नीति निर्देशक तत्व। अब बात करेंगे हम संघात्मक शासन व्यवस्था।
हमारा संविधान संघात्मक शासन व्यवस्था की स्थापना करता है। हमारा संविधान संघात्मक शासन व्यवस्था की स्थापना करता है। इसमें संघात्मक शासन व्यवस्था के लक्षण जैसे संघीय एवं प्रांतीय स्तरों की सरकारें, जैसे संघीय एवं प्रांतीय स्तरों की सरकारें, शक्तियों का विभाजन, लिखित संविधान, स्वतंत्र न्यायपालिका आदि शामिल हैं। संघात्मक शासन व्यवस्था में क्या क्या है? संघीय एवं प्रांतीय स्तरों की सरकारें, शक्तियों का विभाजन, लिखित संविधान, स्वतंत्र न्यायपालिका आदि शामिल हैं। ये था हमारा संघात्मक शासन व्यवस्था। अब हम बात करेंगे नंबर दस, संसदीय शासन व्यवस्था। संविधान के द्वारा देश में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है। संविधान के द्वारा देश में संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया गया है, जिसमें कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी रहती है, जिसमें कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी रहती है। ये था संसदीय शासन व्यवस्था। अब हम बात करेंगे स्वतंत्र न्यायपालिका। नंबर ग्यारह विशेषता हमारी है स्वतंत्र न्यायपालिका। देश में एक स्वतंत्र एवं निष्पक्ष न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है। देश में एक स्वतंत्र एवं निष्पक्ष न्यायपालिका की व्यवस्था की गई है ताकि जनता को न्याय मिल सके, ताकि जनता को न्याय मिल सके और उनके अधिकारों की रक्षा हो सके तथा संविधान के अनुसार ही शासन चलता रहे। ये था हमारी स्वतंत्र न्यायपालिका। अब हम बात करेंगे नंबर बारह विशेषता कठोरा एवं कठोर एवं लचीला। ये विशेषता हमारे संविधान में बदलाव ना तो आसानी से होता है ना ही कठोरता से। हमारे संविधान में बदलाव ना तो आसानी से होता है ना ही कठोरता से। संविधान के कुछ महत्वपूर्ण प्रावधानों को बदलने के लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है तो कुछ प्रावधानों को साधारण बहुमत से ही बदला, बदल लिया जाता है। ये कहते हैं संविधान के कुछ महत्वपूर्ण प्रावधानों को बदलने के लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है तो कुछ प्रावधानों को साधारण बहुमत से ही बदल लिया जाता है। ये था कठोर एवं लचीला। अब हम बात करेंगे नंबर तेरह विशेषता है इकहरी नागरिकता।
वैसे तो हमारे देश में संघात्मक शासन व्यवस्था है, किंतु भारतीय नागरिकों को उनके अपने राज्य की नागरिकता नहीं दी गई है। वे केवल भारत के ही नागरिक हैं। इकहरी नागरिकता देश की एकता को बढ़ावा देती है। इकहरी नागरिकता देश की एकता को बढ़ावा देती है। ये थी हमारी इकहरी नागरिकता। अब हम बात करेंगे सार्वभौम वयस्क मताधिकार। सार्वभौम वयस्क मताधिकार हमारे संविधान में 18 वर्ष या उससे अधिक नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के मताधिकार का प्रावधान है। हमारे संविधान में 18 वर्ष या उससे अधिक नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के मताधिकार का प्रावधान है। ये थी हमारी सार्वभौम वयस्क मताधिकार।